हेलो दोस्तों, आपका Agriculture Study Vk में स्वागत है। तो आज हमारा प्रैक्टिस नंबर है चौदह और ये UPSSSC, UPSSSC AGTA के लिए जो है आपका महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट हो जाता है। हमने जो है आपको यहाँ पर तेरह प्रैक्टिस सेट करा दिए हैं। ये हमारा चौदहवें नंबर का प्रैक्टिस सेट है और इस प्रैक्टिस सेट को अच्छी तरीके से देखेंगे। यहाँ पर हम इस प्रैक्टिस सेट में आपको सौ क्वेश्चन कराने वाले हैं और ये सौ क्वेश्चन ऐसे होंगे कि आपको यहाँ से एग्जाम में देखने को क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। और जिन्होंने अभी तक पिछले वाले प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं उन्हें एक बार ज़रूर देख लेंगे, क्योंकि आपको यहाँ से बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे। और यहाँ पर बता दें कि अपने पास जो है एक रफ सीट लेकर बैठ जाएँगे और जितने क्वेश्चन आपके सही जाएँ वो सही लगाने और जितने आपके गलत क्वेश्चन जाएँ वो आपको गलत लगाने हैं। और बाद में आपको कमेंट में बताना है कि कितना स्कोर आपका रहा। तो बात करते हैं हम चौदह प्रैक्टिस सेट की। तो पहले बात करेंगे हम एग्रीकल्चर के क्वेश्चन की। तो एग्रीकल्चर के क्वेश्चन में आ जाते हैं। तो आपका पैंसठ जो नंबर का एग्रीकल्चर पूछा जाएगा, तो इसमें बात करते हैं हम प्रश्न नंबर आप पहले की। तो पहला प्रश्न है आपका कि निम्न में से कौन सूचक फसल से संबंधित है। तो यहाँ पर बताना है कि सूचक फसल कौन सी हो जाती है इनमें से। तो आपकी सूचक फसल कौन सी हो जाएगी, तो यहाँ पर हो जाती है मक्का, आपकी सूचक फसल हो जाती है। तो ए ऑप्शन सही हो जाता है आपका पहले का आंसर। बात करते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपका, डिब्बाबंदी के लिए टमाटर की तुड़ाई की उचित अवस्था होती है। जो डिब्बाबंदी हमें टमाटर की करनी है तो उसकी तुड़ाई जो है किस समय पर की जाती है, तो उसकी तुड़ाई किस समय पर की जाएगी, तो टर्निंग जो अवस्था होती है इस अवस्था में जो है टमाटर की तोड़ाई की जाती है डिब्बाबंदी करने के लिए। तो ऑप्शन बी हो जाता है दूसरे का सही है आपका। बात करते हैं तीसरे प्रश्न की। तीसरा प्रश्न है कि अच्छी जेली का टीएसएस होना चाहिए। जो अच्छी जेली होती है आपकी, तो उसकी टीटीएस जो आपकी टीएसएस की मात्रा जो है कितनी होनी चाहिए, तो कितनी होनी चाहिए, तो पैंसठ प्रतिशत आपकी टीएसएस मात्रा होनी चाहिए आपकी अच्छी जेली के लिए। और आगे बात करें हम तो यहाँ पर तीसरे का ये आंसर हो जाता है सही। चौथे की बात करें, चौथा प्रश्न है कि वर्तमान में भारत की सर्वाधिक यांत्रिक खेती की फसल कौन सी हो जाती है। तो यहाँ पर बताना जो इस टाइम भारत में वर्तमान समय में जो सर्वाधिक यांत्रिक खेती की जाती है वो किसकी की जाती है, तो किसकी की जाती है, तो यहाँ पर गेहूँ की जो आपकी यांत्रिक खेती की जाती है भारत के अंदर। तो ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है, सॉरी डी आंसर सही हो जाता है चौथे का आपका सही। आगे बात करें हम पांचवें प्रश्न की। पांचवें प्रश्न है कि पौधों में बीज का मुड़े हुए अंकुरण देखा जाता है। जो आपके पौधे होते हैं, पौधे के बीज जो मुड़े हुए होते हैं वो अंकुरण जो करते हैं तो उन्हें किस प्रकार के बीज होते हैं वो, तो जल्दी बताएंगे। पाँचवें का आंसर क्या हो जाएगा, साथ ही साथ कमेंट में आंसर बताते रहें कि आंसर है आपका। तो हाइपोजियल जो होते हैं आपके, तो उनके जो बीज होते हैं मुड़े हुए होते हैं, मतलब ये बीज जो हैं जिन जो इनके बीज पत्र होते हैं वो भूमि के ऊपर आ जाते हैं। जैसे आपका किसका होता है, जैसे इमली होती है, इमली का बीज जो होता है आपका, तो बीज के साथ जब अंकुरण होता है तो वो ऊपर आ जाता है, उसके जो अंक जो बीज पत्र होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं, तो उनके लिए ही आपका हाइपोजियल बोला जाता है। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाता है पाँचवें का सही। छठे की बात करें, निम्न में से कौन सा सिस्टमेटिक कवकनाशी है, तो यहाँ पर बताना जो सिस्टमेटिक कवकनाशी है वो कौन सा आपका हो जाएगा। तो यहाँ से जल्दी बताएंगे जो आपका हो जाता है आंसर क्या, मेटालेक्स जो होता है ये आपका कैसा हो जाता है, तो सिस्टमेटिक कवकनाशी हो जाता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा छठे का आंसर सही है आपका। बात करते हैं सातवें प्रश्न की। सातवें प्रश्न है आपका कि डिक्स हल का जो झुकाव कोण होता है वो कितने बीच का होता है, मतलब जो झुकाव कोण होता है डिक्स हल का तो वो कितना होता है। तो सातवें का आंसर जल्दी बताएंगे आप। तो पंद्रह से लेकर पच्चीस सेंटीग्रेड जो होता है आपका, तो आपका डिग्री बोल सकते हैं या सेंटीग्रेड, तो इसका झुकाव होता है आपका डिक्स हैरो का। तो ऑप्शन बी हो जाता है सातवें का सही। आगे बात करते हैं आठवें प्रश्न की। आठवां है टोबैको कैटरपिलर का प्रकोप किस फसल में देखने को मिलता है। जो आपकी टोबैको कैटरपिलर होती है उसका प्रकोप जो है किस फसल में होता है। तो आठवें का आंसर जल्दी कमेंट में आप बताते रहें साथ ही साथ, तो और अपने क्वेश्चन जितने सही जा रहे हैं वो सही भी लगाते रहें और जितने गलत जा रहे हैं उन्हें भी आप लगाते रहें। तो यहाँ पर आठवें का आंसर क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा ये जूट हो जाता है। क्या, जूट हो जाता है जो टोबैको कैटरपिलर का प्रकोप होता है, तो जूट के अंदर होता है ये। ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा आठवें का सही। बात करते हैं नौवें प्रश्न की। तो नौवां प्रश्न है कि भंडारण का प्रकार नहीं है, तो भंडारण का यहाँ पर प्रकार बताना है कौन सा नहीं है, तो कौन सा हो जाएगा, तो मैदानी या निचले क्षेत्रों में भंडारण किया जा सकता है, भूमिगत भंडारण किया जा सकता है, पेड़ों पर भंडारण कर सकते हैं तो नहीं कर सकते। तो ऑप्शन नंबर जो है सी आंसर यहाँ पर सही हो जाता है नौवें का आपका सी ऑप्शन। बात करते हैं दसवें प्रश्न की। नोरेन टेन एक बोनी प्रजाति है, तो नोरेन टेन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है और ये एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा जो नोरेन टेन है वो किसकी एक बोनी प्रजाति है, तो किसकी हो जाती है बोनी प्रजाति, तो ये आपकी गेहूं की हो जाती है। किसकी, गेहूं की। तो ऑप्शन नंबर सी आंसर सही हो जाता है आपका दसवें क्वेश्चन का आंसर। और आगे बात करें प्रश्न नंबर हम ग्यारह की। प्रश्न नंबर ग्यारह आपका कि धान की फसल को भंडारित करते समय नमी की मात्रा कितनी होनी चाहिए। जब हम धान की फसल को भंडारित करते हैं तो उसकी नमी के लिए जो कितने प्रतिशत मात्रा होनी चाहिए, तो कितनी होनी चाहिए? तो बारह प्रतिशत जो है नमी होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाता है ग्यारह का सही। बात करें बारह की, बारह क्वेश्चन है कि स्केस किससे परिरक्षित किया जाता है? जो स्केस होता है वो किसके द्वारा परिरक्षित किया जाता है? तो किसके द्वारा परिरक्षित किया जाता है? तो बारहवीं का आंसर जल्दी कमेंट में बताएँ क्या हो जाएगा। तो पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट के द्वारा जो आपका जो स्केस होता है इसका परिरक्षित किया जाता है। तो ऑप्शन ए हो जाता है बारहवीं का सही आपका। आगे बात करें हम प्रश्न नंबर तेरह की। प्रश्न नंबर तेरह है कि आपका प्रतिकूल स्थिति के कारण मुख्य फसल नष्ट हो जाने के बाद जो आपका मतलब जो आपकी मुख्य फसल होती है वो नष्ट हो जाने के कारण जो उसकी क्षतिपूर्ण हेतु अल्पकाल में जो बोई जाती है वो फसल क्या कहलाती है? मतलब जैसे हमारी कोई मुख्य फसल है और अगर वो फसल नष्ट हो जाती है किसी कारण, अगर हम उसके बीच में कोई फसल दूसरी ले लेते हैं तो उस फसल को हम क्या कहते हैं? तो जल्दी आंसर बताएंगे तेरहवें का। केस क्रॉप बोलते हैं, केच क्रॉप बोलते हैं, पेरा क्रॉप बोलते हैं या क्विक क्रॉप बोलते हैं। तो उसे क्या बोला जाता है? तो उसे बोला जाता है आपका केच क्रॉप। तो केच क्रॉप बोला जाता है। जैसे कि आपकी जैसे धान की फसल नष्ट हो जाती है तो उसके बाद हम मूंग की जो है आपकी खेती कर सकते हैं, तो ये हो जाती है आपकी केच क्रॉप एक तरह की। ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा तेरह का सही आपका। चौदह की बात करें, चौदह क्वेश्चन है, बीज का वास्तविक गुण निर्धारण किया जाता है तो उसकी प्रतिशतता मतलब शुद्धता से होती है, अंकुरण से होती है, शुद्धता एवं अंकुरण से, या शुद्धता अंकुरण एवं बाजार मूल्य से होती है। तो उसकी वास्तविक गुण निर्धारण जो किया जाता है तो किसके द्वारा किया जाता है, किसकी प्रतिशतता के द्वारा किया जाता है? तो उसका क्या जाता है, शुद्धता एवं अंकुरण से किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है चौथे का आंसर सही। आगे बात करें प्रश्न नंबर हम पंद्रह की। पंद्रह क्वेश्चन आपका कि जब वानस्पतिक उपजाने जो बाला पहली बार जो मूलभूत बीज का उत्पादन करता है तो उसे क्या कहते हैं? मतलब जब कोई पहली बार बीज का जो मूलभूत होता है उसे उत्पादन तैयार करेगा तो उस बीज को क्या बोला जाता है आपका? क्या प्रजनक बीज बोला जाता है आपका, प्रजनक। ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाता है पंद्रह का सही। आगे बात करते हैं सोलह की, कार्बोरेटर इंजन का मुख्य भाग कौन सा हो जाता है? तो कार्बोरेटर जो बुटेर इंजन है उसका मुख्य भाग क्या, जो भाग है वो क्या हो जाएगा? सोलह का आंसर जल्दी बताएंगे तो क्या हो जाएगा? पेट्रोल इंजन हो जाता है इसका मुख्य भाग। तो ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा सोलह का सही आपका। बात करते हैं सत्रह प्रश्न की। सत्रह प्रश्न है कि श्वेत ग्रीडा कि प्रतिवर्ष कितनी पीढ़ियाँ पाई जाती हैं? जो श्वेत गिनाड़ होती है तो इसकी जो प्रतिवर्ष कितनी पीढ़ियाँ पाई जाती हैं, तो कितनी पीढ़ियाँ पाई जाती हैं, तो इसकी एक पीढ़ियाँ पाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है सही आपका सत्रह का। अट्ठारह की बात करें, स्ट्रॉबेरी को भंडारित करते समय अपेक्षित आर्द्रता कितनी होनी चाहिए? जो स्ट्रॉबेरी होती है अगर उसको भंडारित करना है तो उसके लिए जो अपेक्षित आर्द्रता है वो कितनी होनी चाहिए? तो नब्बे से पचानवे जो है आपकी कितनी, नब्बे से पचानवे प्रतिशत जो है आपको स्ट्रॉबेरी भंडारण करने के लिए अपेक्षित आर्द्रता होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है अट्ठारह का आपका सही। बात करते हैं उन्नीस प्रश्न की। उन्नीस प्रश्न है कि धान के अंकुरण के लिए अनुकूलतम मुख्य तापमान बिंदु है। तो धान के अंकुरण के लिए जो आपका तापमान अनुकूलतम मुख्य तापमान होता है वो कितना होना चाहिए? तो अंकुरण के लिए पूछा हुआ है यहाँ पर, तो उन्नीस का आंसर जल्दी बताएंगे क्या हो जाएगा। तो उन्नीस का आंसर हो जाता है आपका तो बीस से पच्चीस सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए धान के अंकुरण के लिए। और यहाँ पर बात करें धान की वृद्धि के लिए कितना होना चाहिए, तो धान की वृद्धि के लिए जो है बीस से लेकर कितना पच्चीस सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए। तो एग्जाम में जहाँ से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। अब आगे बात करते हैं हम आपका प्रश्न नंबर बीस की। प्रश्न नंबर बीस आपका सांस, जो सॉस बनाई जाती है उसकी विक्स प्रतिशत कितनी होती है? जो यहाँ पर बतानी है सॉस की विक्स प्रतिशत कितनी होती है, तो कितनी होती है, तो जल्दी बताएंगे। बीस का आंसर क्या हो जाएगा, तो पैंतालीस प्रतिशत विक्स की जो है प्रतिशत होती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इक्कीस का सही, सॉरी बीस का आंसर। बात करें इक्कीस क्वेश्चन की। इक्कीस है कि सूखे क्षेत्र के कम अवधि के वार्षिक पौधे को क्या कहते हैं? जो आपका सूखा क्षेत्र होता है उसमें जो कम अवधि के वार्षिक पौधे हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें क्या बोला जाता है? तो उन्हें बोला जाता है एफेमेरेलुस बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है इक्कीस का सही। बाईस की बात करें, बीज के बर्क बोर्ड की आवश्यकता होती है, तो बीज के बर्क बोर्ड की आवश्यकता क्यों होती है? तो क्यों होती है आवश्यकता, तो ये हो जाएगी तो बीज की शुद्धता की जांच करने के लिए इसकी आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन सी हो जाता है बाईस का सही आपका। तेईस क्वेश्चन की बात करें, तेईस है कि बीज की निष्क्रियता तोड़ने के लिए भिगोए बीज को ऑक्सीजन की उपस्थिति में ठंडे तापमान पर रखने की क्रिया को क्या कहते हैं? जो आपकी बीज की जो निष्कर्षता होती है उसको तोड़ने के लिए बीज भुगोनों भुगेने मतलब भिगोने के बाद जो है ऑक्सीजन की उपस्थिति में उसे ठंडा तापमान पर रखा जाता है, तो उस क्रिया को हम क्या कहते हैं? तो उस क्रिया को बोला जाता है बसंतीकरण। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाता है तेईस का आपका सही।
चौबीस की बात करें, चौबीस क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कीटों में से कौन सा एक मिलनसारी नाशक कीट है? तो यहाँ पर बताना है मिलनसारी जो है नाशक कीट कौन सा हो जाता है। तो कौन सा हो जाएगा? तो प्रवासी टिंडा हो जाता है। ये कौन सा? प्रवासी टिंडा। ऑप्शन सी हो जाएगा चौबीस का आंसर सही। पच्चीस की बात करें, मादा मैग्रो हार जो हार्पस अपने अंडे कहाँ देती है? जो आपकी फीमेल मैंगोस जो होपर है वो कहाँ पर अपने अंडे देती है? तो कहाँ पर देती है? ये पत्ती की निचली सतहों पर अंडे देती है। ऑप्शन बी आंसर हो जाता है सही पच्चीस का। छब्बीस की बात करें, हार्डी वेनबर्ग नियम किस वर्ष स्थापित किया गया था? जो हार्डी वेनबर्ग नियम है वो किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो 1908 में स्थापित किया गया था। ऑप्शन ए आंसर हो जाता है छब्बीस का आंसर सही। बात करें सत्ताईस प्रश्न की, सत्ताईस है आपका कि यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। एक तरफ फसल की प्रजाति है, दूसरी तरफ उत्पत्ति स्थान है। तो हम नीचे से करते हैं, जो जया है वो किस प्रकार की हो जाती है? तो अंत प्रजाति संकरण हो जाती है, बिल्कुल सही है। पूसा जय किसान कैसी है? तो काई के क्लोनिंग विविधता हो जाती है, बिल्कुल सही है। जगन्नाथ कैसी है? उत्परिवर्तित किस्म हो जाती है। लेकिन अरुणा जो होती है आपकी, तो अरुणा किस प्रकार की होती है? तो अरुणा आपको बतानी है जल्दी। तो अरुणा और अरंडी की जो है ये कैसी हो जाती है? तो ये भी आपकी उत्परिवर्तित हो जाती है। कैसी? उत्परिवर्तित हो जाती है और अंत जो स्पेसीजकरण ये नहीं होती है। तो ऑप्शन नंबर ए आंसर सही हो जाएगा इसका आपका सत्ताईस क्वेश्चन का। तो ये यहाँ पर गलत दिया हुआ था। आगे बात करते हैं अट्ठाईस क्वेश्चन। अट्ठाईस है, वर्तमान में निम्न में से कौन सी विधि फसल उन्नयन में व्यापक स्तर पर प्रयोग में लाई जाती है? तो यहाँ पर बताना वर्तमान समय में जो है कौन सी विधि है जो उन्नयन में व्यापक स्तर पर प्रयोग में लाई जाती है। तो कौन सी लाई जाती है? तो आपकी संकरण विधि लाई जाती है व्यापक रूप से। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है अट्ठाईस का सही। उनतीस की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा बाह्य गुणसूत्री अनुवांशिकता के लिए उत्तरदायित्व नहीं है? तो बाह्य गुणसूत्री जो अनुवांशिकता के लिए उत्तरदायित्व कौन सा नहीं होता है? तो जल्दी बताएंगे क्या हो जाएगा। तो ये हो जाएगा मीसोसोम्स जो है ये आपका बाह्य गुणसूत्री जो है अनुवांशिक जो शुद्धता है उसके लिए उत्तरदायित्व नहीं होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर उनतीस का आपका। तीस की बात करें, तीस क्वेश्चन आपका क्रोमोसोम्स शब्द का प्रतिपादित किया गया था। तो क्रोमोसोम जो क्रोमोसोम्स शब्द है वो किसने प्रतिपादित किया था और कब किया गया था? तो ये किया गया था आपका कब? बाल्डेयर के द्वारा अठारह सौ अट्ठासी में जो है इसे शब्द को जो है क्रोमोसोम्स को प्रतिपादित किया गया था। तो ऑप्शन सी हो जाता है तीस का आंसर सही।
इकतीस की बात करें, मसूर में काई के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मसूरों में जो है काई के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो जल्दी बताएंगे इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो चौदह हो जाएगा। और यहाँ पर बताएं, एक चीज़ बता देते हैं हम, जो आपकी दलहनी फसलें होती हैं उन दलहनी फसलों का सबका गुणसूत्र जो होता है वो चौदह होता है, सिर्फ एक चना को छोड़कर, काबुली चना को छोड़कर, काबुली चना का सोलह होता है गुणसूत्र और सबका जो है आपका चौदह ही होता है। तो यहाँ पर देखते हैं आगे आपका प्रश्न नंबर बत्तीस, बत्तीस क्वेश्चन आपका कि जब नर पुष्प एक पौधे पर और मादा पुष्प दूसरे पौधे पर पैदा होते हैं तो उस प्रजाति को क्या कहते हैं? तो उसे क्या बोला जाता है आपका? तो उसे बोला जाता है, बत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो एक लिंगी पौधा बोला जाता है। जब नर पुष्प एक ही पौधे पर हों और मादा पुष्प दूसरे पौधे पर पैदा होते हैं तो उसे एक लिंगी बोला जाता है। तो ऑप्शन सी हो जाता है बत्तीस का आंसर सही। बात करते हैं तैंतीस क्वेश्चन की। तैंतीस क्वेश्चन है कि व्यावसायिक रूप से संकर चावल की उत्पादित करते हैं। जो व्यावसायिक रूप से संकर चावल है उसकी उत्पादित करते हैं तो किसके द्वारा उत्पादित करते हैं? तो क्या हो जाएगा आंसर इसका? तो रासायनिक संकरण जनकों द्वारा इसे उत्पादित करते हैं। ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाता है तैंतीस का आंसर सही। चौंतीस की बात करें, चौंतीस की पौधों में पहले निकली निकली पत्तियों की वृद्धि तेज हो जाती है। जो पौधों में पहले से निकली हुई पत्तियां हैं उनकी वृद्धि तेज हो जाती है। तो किन के कारण तेज होती है? तो इनकी वृद्धि तेज होती है कोशिका विभाजन एवं कोशिका वृद्धि के कारण जो है इनकी पत्तियों में वृद्धि हो जाती है। तो ऑप्शन सी आंसर हो जाता है चौंतीस का सही। बात करें पैंतीस क्वेश्चन की। पैंतीस क्वेश्चन आपकी कि पादप भोजन का उत्पादन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा क्लोरोफिल जो तत्व है उसकी उपस्थिति में होता है। तो जब शुद्ध नस्ल होती है तो कब होती है, तो किस पोषक तत्व के कारण होती है? तो पैंतीस का आंसर जल्दी बताएंगे। तो मैग्नीशियम की जो है उपस्थिति के कारण होती है। ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाता है पैंतीस का सही। छत्तीस की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा मृदा निर्माणक कारक कारक नहीं है? तो मृदा निर्माणक कारक कौन सा नहीं होता है आपका? तो छत्तीस का आंसर जल्दी कमेंट में बताएं क्या हो जाता है। तो ये हो जाता है विलेय। तो विलेय जो होता है आपका ये मृदा निर्माणक का कारक नहीं होता है। और आगे बात करें हम सैंतीस क्वेश्चन की। सैंतीस क्वेश्चन आपका कि पत्तियों में उत्पन्न कार्बोहाइड्रेट पौधों के विभिन्न वृद्धि वाले भागों में निम्नलिखित में से किसकी कमी को संचालित नहीं करते हैं? जो आपके पत्तियों में उत्पादन करते हैं कार्बोहाइड्रेट, वो पौधे के लिए जो विभिन्न वृद्धि वाले भागों के निम्न में से किस कमी के संचालित नहीं करती? तो किस कमी को संचालित नहीं करती है? तो वो आपकी बोरोन को संचालित नहीं करती। ऑप्शन डी आंसर हो जाता है सही आपका सैंतीस का।
अड़तीस की बात करें, निम्नलिखित में से सूक्ष्म पोषक तत्व मतलब माइक्रो न्यूट्रिशन कौन सा हो जाता है? तो सूक्ष्म पोषक तत्व कौन सा हो जाएगा? तो जल्दी बताएँगे अड़तीस का आंसर क्या हो जाता है। तो निकिल जो होता है आपका, ये आपका हो जाता है सूक्ष्म पोषक तत्व। और निकिल जो है ये आपका कौन सा है? तो सत्तरवां पोषक तत्व है। पहले आपके सोलह पोषक तत्व हुआ करते थे, तो अब सत्तरवां है। सत्तरवां जो है आपका कौन सा है? निकिल हो जाता है। तो यहाँ पर इसे याद रखेंगे, ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा अड़तीस का आपका सही। बात करें उनतालीस क्वेश्चन, उनतालीस क्वेश्चन है कि भूमि में जीवाश्म पदार्थ किस तत्व के उपलब्धता का सूचक है, सूचकांक हो जाता है। जो भूमि में जीवाश्म पदार्थ होते हैं वो किस तत्व की उपलब्धता के कारण सूचकांक हो जाता है? तो उनतालीस का आंसर क्या हो जाता है आपका? तो नाइट्रोजन हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर सही उनतालीस का। चालीस की बात करें, कौन सा जैविक उर्वरक नहीं है? तो जैविक उर्वरक कौन सा नहीं होता है आपका? चालीस का आंसर जल्दी बताएँगे। तो जैविक उर्वरक कौन सा नहीं है? तो केंचुए का खाद आपका जैविक उर्वरक है, पीएसपी ये भी आपका हो जाता है जैविक उर्वरक, और नेडेप ये भी आपका जैविक उर्वरक हो जाता है, लेकिन मल्टी जो प्लेक्स है ये आपका जैविक उर्वरक नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है सही चालीस का। बात करें इकतालीस क्वेश्चन की, इकतालीस है कि फर्टिगेशन निम्न निम्न प्रकार की सिंचाई में एक प्रक्रिया है। तो जो फर्टिगेशन की जाती है वो किस तरह से की जाती है आपकी? तो इकतालीस का आंसर क्या हो जाता है? तो सतही पर यह फर्टिगेशन की जाती है आपकी। ऑप्शन बी हो जाता है सही इकतालीस का। बयालीस की बात करें, भूसरण का आकलन करने हेतु सार्वभौमिक मृदा ह्रास समीकरण किसके द्वारा जो है दिया गया है? तो किसके द्वारा दिया गया है ये आपका जो भूसरण का आकलन करने के लिए जो सार्वभौमिक मृदा ह्रास समीकरण जो है किसके द्वारा दी गई है? तो किसके द्वारा दी गई है? तो ये बिस्मियर एवं स्मिथ के द्वारा दी गई है आपकी जो सार्वभौमिक मृदा ह्रास समीकरण। ऑप्शन बी हो जाता है बयालीस का सही। तैंतालीस की बात करें, तैंतालीस की मृदा संरचना में सुधार होता है। तो मृदा संरचना में सुधार किसके प्रयोग से होता है? तो किसके प्रयोग से सुधार होता है? तो ये होता है आपका सुधार सुपर फास्फेट के प्रयोग से मृदा संरचना में सुधार होता है। तो ऑप्शन बी हो जाता है सही तैंतालीस का। चवालीस की बात करें, जैव उर्वरक कौन सा है? तो इनमें से बताना है जैव उर्वरक कौन सा हो जाता है आपका। तो जैव उर्वरक कौन सा हो जाएगा? तो सूक्ष्म जीवों का कल्चर जो है आपका जैव उर्वरक हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा चवालीस का सही। बात करें पैंतालीस क्वेश्चन की, पैंतालीस है नीले हरे शैवाल एक उपयुक्त जैव उर्वरक हैं। तो किसकी फसल के लिए जैव उर्वरक हो जाते हैं? तो ये धान की फसल के लिए हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाता है सही पैंतालीस का। छियालीस की बात करें, किस फसल में ओजोला जो जलीय फर्म अधिकतम लाभदायक होते हैं? तो जलीय फर्म जो होते हैं तो जिसे हम ओजोला बोलते हैं, तो ये किस फसल के लिए अधिकतम लाभदायक हो जाते हैं? तो किसके लिए हो जाएंगे जल्दी बताएंगे आप। तो ये चावल की फसल के लिए हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है छियालीस का आंसर सही। बात करते हैं सैंतालीस क्वेश्चन की। सैंतालीस क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कुल समस्याग्रस्त भूमि है, तो उत्तर प्रदेश में जो समस्याग्रस्त भूमि है वो कितने हेक्टेयर है? तो कितने हेक्टेयर हो जाती है आपकी? तो तेरह पॉइंट पाँच सात मिलियन हेक्टेयर जो है आपकी उत्तर प्रदेश में समस्याग्रस्त भूमि हो जाती है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा सैंतालीस का आंसर सही। अड़तालीस की बात करें, हवा के द्वारा मृदा अपरदन मृदा के किस रूप में जो बदलाव लाकर मृदा को हानि पहुंचाया जाता है? जो हवा के द्वारा जो मृदा अपरदन होता है तो मृदा के किस रूप में बदलाव लाकर मृदा को हानि से जो है पहुंचाया जाता है? तो किसके द्वारा पहुंचाया जाता है? तो किसको बदल कर किया जाता है? तो अड़तालीस का आंसर हो जाएगा मृदा संरचना के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अड़तालीस का सही। उनचास की बात करें, उनचास है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर कथन बताना है आपका कि कौन सा सत्य है यहाँ पर। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो अम्ल मृदा को सुधारने के लिए किसका? चूने का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी ही आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा आपका उनचास का। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर पचास की। पचास क्वेश्चन है आपका कि अत्यधिक नुकसानदायक मृदा अपरदन है। तो अत्यधिक जो नुकसानदायक मृदा अपरदन है, जो सबसे ज़्यादा सॉइल इरोजन होता है, तो किसके द्वारा होता है? तो किसके द्वारा होता है जल्दी बताएंगे पचास का आंसर। तो परत अपरदन के द्वारा सबसे अधिक जो है हानि होती है मृदा की। तो ऑप्शन बी हो जाएगा सही आपका। आगे बात करते हैं इक्यावन क्वेश्चन। इक्यावन के निम्न निम्नलिखित में से संस्थाओं पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर विचार करना है, तो यहाँ पर क्रम लगाना है, तो किस प्रकार से आपका यहाँ पर क्रम हो जाएगा? तो यहाँ पर हो जाएगा, तो पहले कौन सा हो जाता है आपका? तो पहले जिला आएगा आपका दूसरा नंबर, और फिर आएगा आपका ग्राम विद्यालय, इसके बाद ग्राम की सहकारी संस्थान आ जाएंगी, ग्राम पंचायत आपकी सबसे बाद में आती है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन सही। आगे बात करते हैं बावन क्वेश्चन की। बावन क्वेश्चन आपका कि दूरदर्शन प्रसारण शुरू हुआ है, जो आपका दूरदर्शन प्रसारण है वो कब शुरू किया गया था? तो कब शुरू किया गया था? तो उन्नीस सौ उनसठ में इसे शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर ए आंसर सही हो जाएगा। कब किया गया था? तो पंद्रह सितंबर। कब? पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को इसे शुरू किया गया था। आगे बात करते हैं हम प्रश्न नंबर आपका कौन सा, तिरपन क्वेश्चन की बात करेंगे। तो तिरपन क्वेश्चन आपका तो तिरपन क्या हो जाता है कि स्थायी स्थानीय स्तर पर विस्तार कार्यक्रम के नियोजन का प्रथम चरण है। जो स्थानीय स्तर पर विस्तार कार्यक्रमों के नियोजन का प्रथम चरण कौन सा हो जाता है? तो कौन सा चरण निर्धारित किया गया था? तो ये किया गया था वर्तमान स्थिति का विश्लेषण। ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा तिरपन का सही आपका। चौवन की बात करें, चौवन क्वेश्चन है कि गरीबों में सबसे गरीब का चुनाव किया जाता है। तो गरीबी में सबसे गरीब का चुनाव किया जाता है तो किस परियोजना या योजना के अंतर्गत किया जाता है? तो ये किया जाता है एकीकृत समन्वित ग्राम विकास कार्यक्रम में जो है आपका गरीबी में सबसे गरीबी का चुनाव किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है सही यहाँ पर चौवन का। पचपन की बात करें, प्रसार शिक्षा का उद्भव हुआ था, तो प्रसार शिक्षा का उद्भव कहाँ से हुआ था? तो पचपन का आंसर क्या हो जाएगा? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से जो है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका से प्रसार शिक्षा या एग्रीकल्चर एक्सटेंशन की जो है शुरुआत की गई थी। ऑप्शन ए हो जाता है पचपन का सही। छप्पन की बात करें, छप्पन है कि कृषि संगणना 2015-16 के अनुसार भारत में कृषि जोत क्रियाशीलता की संख्या कितनी थी? तो यहाँ पर 2015-16 के अकॉर्डिंग पूछा गया है जो भारत में कृषि जोत की जो है संख्या कितनी थी, तो कितनी थी? तो ये हो जाती है आपकी 146.45 मिलियन 2015 और 16 के अनुसार। और 2010 और 11 के बात करें तो ये थी 5.86 प्रतिशत। और बात करें आगे 2010 और 11 में की तुलना में कमी कितनी हुई थी? 1.11 प्रतिशत की। लेकिन 2010 और 11 के अनुसार कितनी, 2010 और 11 के अनुसार कितनी थी? तो ये थी आपकी एक सौ उनसठ पॉइंट पाँच नौ मिलियन हेक्टेयर थी आपकी 2011, 10 और 11 जनगणना के अनुसार जो कृषि जोत थी आपकी। तो ये आपकी 2000 किसकी 10 और 11 के अनुसार है। आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्तावन क्वेश्चन की, भारत सरकार द्वारा नई नीति की घोषणा कब की गई थी? तो भारत सरकार द्वारा नई नीति की घोषणा कब की गई थी? तो ये की गई थी आपकी जुलाई 2000 में। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाता है सही सत्तावन का। बात करते हैं अट्ठावन क्वेश्चन की। अट्ठावन की भारतीय रेशम से बनी वस्तुओं का सबसे बड़ा निर्यात स्थल कौन सा देश हो जाता है? तो भारत की जो रेशम से बनी हुई वस्तुएँ हैं उनका सबसे बड़ा जो विक्रेता या निर्यात कौन सा देश हो जाता है? तो ये हो जाएगा आपका यूएसए, मतलब अमेरिका हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है सही आपका। बात करें उनसठ की, न्यूनतम सामर्थ्य मूल्य कितने फसल के लिए घोषित किया गया है? जो आपका न्यूनतम सामर्थ्य मूल्य है वो कितनी फसलों के लिए जो है निर्धारित किया गया था? तो तेईस फसलों के लिए जो है ये निर्धारित किया गया था कि उचित एवं लाभकारी मूल्य की घोषणा की गई थी। तो ऑप्शन सी हो जाएगा उनसठ का सही। बात करते हैं साठ परसेंट की। साठ है कि 2022 और 23 के तेईस में जो किस फसल की सर्वाधिक न्यूनतम सामर्थ्य मूल्य में वृद्धि की गई है? तो 2022 और 23 के अनुसार बताना है जो न्यूनतम सामर्थ्य मूल्य वृद्धि की गई है तो किस फसल की की गई है? तो ये फसल की की गई है आपकी तिलहन की। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाता है सही। इकसठ की बात करें, गाय में मुख्य रूप से बांझपन किस विटामिन की कमी से होता है? तो यहाँ पर बताना है जो गायों में बांझपन हो जाती है वो किस विटामिन के कारण होती है? तो ये होती है आपकी कौन सी, ई विटामिन के कारण होती है जो पशुओं में जो है बांझपन बीमारी हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी सही है इकसठ का। बासठ की बात करें, एक गाभिन गाय को गर्भधान के लिए कितने माह बाद गर्भकालीन आहार देना चाहिए? तो उसे कितने दिन बाद आहार देना चाहिए? तो ये हो जाएगा आपका आठ माह बाद उसे आहार देना चाहिए। तो यहाँ पर हो जाता है आपका कौन सा आंसर, डी आंसर हो जाता है बासठ का सही। तिरसठ की बात करें, तिरसठ है कि पशुधन जनगणना 2019 के संदर्भ में कुल पशुधन की दृष्टि से किस राज्य में सर्वाधिक पशुधन है? तो यहाँ पर 2019 के संदर्भ में बताना तो किस राज्य में सर्वाधिक पशुधन हो जाते हैं। तो तिरसठ का आंसर जल्दी देंगे कमेंट में क्या हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका उत्तर प्रदेश में हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाता है सही। और यहाँ पर जो हमने जो बावन को सॉरी बासठ क्वेश्चन कराया है, इसका जो आंसर होगा तो इसका आंसर होगा आपका जो एक गाभिन गाय को जो गर्भधान के कितने माह बाद जो है गर्भिन का जो आहार दिया जाता है तो वो छः माह बाद दिया जाता है। ऑप्शन सी सही है इसका, आठ माह नहीं होगा। तो बासठ का आंसर सी सही है और तिरसठ का आपका डी आंसर सही है। आगे बात करते हैं हम चौंसठ क्वेश्चन की। चौंसठ क्वेश्चन है कि देश में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा हो जाता है? तो रेशम कीट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा हो जाता है आपका, कौन सा राज्य हो जाएगा? तो कर्नाटक हो जाता है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा रेशम जो है उत्पादन किया जाता है। ऑप्शन डी सही हो जाता है। बात करते हैं पैंसठ क्वेश्चन की। पैंसठ क्वेश्चन है कि ताज़े दूध में जो अम्लता कितने प्रतिशत होती है? तो ताज़े दूध में अम्लता कितने प्रतिशत होती है? तो जीरो पॉइंट ग्यारह से जीरो पॉइंट अट्ठारह जो है आपकी इसमें ताज़े दूध में जो है अम्ल की मात्रा होती है। ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाता है सही पैंसठ का। तो यहाँ पर आपका जो है एग्रीकल्चर के पैंसठ क्वेश्चन हो जाते हैं। आपके कितने क्वेश्चन पैंसठ में सही गए और कितने गलत गए ये कमेंट में ज़रूर बताएंगे आप, और कमेंट में ज़रूर बताया करें। और जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को भी साथ लाइक करते रहें। और हम आपको बता दें कि हम जो है आपको यहाँ पर एक आपकी मैराथन आने वाली है, उसमें जो आपको कितने उसमें आपको मिलेंगे 800 क्वेश्चन मिलेंगे उसमें आपको टोटल सब्जेक्ट से। उसमें एग्रीकल्चर भी होगा, आपका यूपीजी के भी होगा, कंप्यूटर भी होगा। फिर हम पार्ट दो लेकर आएंगे, उसमें भी आपको करीब 700 क्वेश्चन करा देंगे। तो ये हम जो है दो वीडियो में आपको कितने 1500 क्वेश्चन के समथिंग करा देंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो अब करते हैं हम कंप्यूटर को शुरू। तो कंप्यूटर का पहला क्वेश्चन हो जाता है आपका कि एक्यूमुलेटर का एक जो समकालीन घटक है वो क्या हो जाता है। तो क्या घटक हो जाएगा? तो ये हो जाता है सीपीयू, ये घटक हो जाता है किसका? एक्यूमुलेटर का। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा छियासठ का सही। बात करें सड़सठ क्वेश्चन की। सड़सठ है कि मेमोरी आकार और प्रदर्शन के आधार पर किस प्रकार के कंप्यूटर को जो बिग आयरन के रूप में जाना जाता है। तो बिग आयरन के रूप में जो है किस कंप्यूटर को जाना जाता है, तो कौन सा कंप्यूटर हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका मेन फ्रेम कंप्यूटर को जो आपका बिग आयरन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी हो जाता है सड़सठ का सही। अड़सठ की बात करें, अड़सठ क्वेश्चन है आपका कि किस समस्या को परिभाषित करने की प्रक्रिया कुछ चरणों की शर्तें हैं और फिर प्रत्येक चरण की खोज को आगे के रूप में जो है जाना जाता है। तो किस चरण के रूप में उसे जाना जाता है? तो अड़सठ का आंसर क्या हो जाता है? तो चरण बार जो है शोधन के रूप में उसे जाना जाता है। ऑप्शन ए हो जाता है अड़सठ का सही। बात करें उनहत्तर क्वेश्चन की। उनहत्तर क्वेश्चन आपका, एक कंप्यूटर सिस्टम की विशेषता है जो तर्क करने, सीखने और समस्याएं हल करने में समझ जो है सक्षम है, उसे जो है कहा जाता है। तो उसे क्या कहा जाता है आपका? जो तर्क करने में भी और सीखने और समस्याएं हल करने में भी सक्षम है, तो उस कंप्यूटर को जो है क्या बोला जाता है आपका? तो क्या बोला जाएगा? तो उसे बोला जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट बोला जाता है। तो आई जो आपका किसका एआई की जो फुल फॉर्म है क्या हो जाएगी? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट हो जाती है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उन जो आपका उनसठ क्वेश्चन का। सत्तर की बात करें, सत्तर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन इंगित करेगा कि मदरबोर्ड की बैटरी विफल हो गई है? तो मदरबोर्ड की जो बैटरी विफल हो गई है उसे कौन इंगित करता है? तो कौन इंगित करेगा? तो सत्तर का आंसर क्या हो जाता है आपका? तो यह आंसर हो जाएगा सत्तर का। तो सत्तर का आंसर हो जाएगा कि ये जो है हार्डवेयर सेटिंग वर्तमान दिनांक और समय सहित डिफॉल्टर मानों पर जो है वापस लौट जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। बात करते हैं इकहत्तर क्वेश्चन। इकहत्तर है कि उस नई तकनीकी को क्या कहते हैं जो एक कृत्रिम दुनिया के सर्जन की क्षमता प्रदान करती है और उसमें लोग जो है परस्पर अंतःक्रियाएं भी कर, करने लगते हैं, तो उसको क्या बोला जाता है? तो उसे क्या बोला जाएगा आपका? तो उसे बोला जाता है आभासी वास्तविकता। Option D answer, sorry B answer हो जाता है इकहत्तर का सही। बहत्तर की बात करें, बहत्तर क्वेश्चन आपका कि कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में जो कंप्यूटर प्रोग्राम प्रोग्राम प्रोग्रामिंग में जो वायरस का सही पूर्ण रूप क्या हो जाता है? तो वायरस का सही रूप क्या हो जाएगा? तो बहत्तर का आंसर क्या हो जाता है आपका? तो ये हो जाएगा बीटल इंफॉर्मेशन रिसोर्स जो योंडर साइज हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका सही वायरस की full form. Option number B हो जाता है बहत्तर का। तिहत्तर की बात करते हैं। तिहत्तर क्वेश्चन है कि एटीएम का संक्षिप्त रूप, तो एटीएम का संक्षिप्त रूप क्या हो जाता है? तो एटीएम का संक्षिप्त रूप तो हो जाएगा ऑटोमेटिक जो है tiller machining, automatic tiller machining हो जाता है आपका एटीएम की फुल फॉर्म। एग्जाम में पूछी जाती है आपसे, ज़रूर इसे याद कर लेंगे। तिहत्तर का आंसर बी हो जाता है। बात करते हैं चौहत्तर क्वेश्चन की। चौहत्तर है कि अपनी मौजूद फाइल नए रूप से जो है किसके द्वारा सेव की जा सकती है बिना अपनी मूल फाइलों को अधिलेखित किए बिना। तो उसे कैसे सेव कर सकते हैं हम? तो उसे कैसे कर सकते हैं हम? तो आपकी सेव एस के द्वारा उसे हम सेव कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है सही चौहत्तर का। पचहत्तर की बात करें, वर्ड में आप निम्न में से किस फंक्शन कुंजी को दबाकर जो find and replace dialog box प्रदर्शित करते हैं? तो फाइंड और रिप्लेस डायलॉग बॉक्स जो है किस शॉर्टकट की के द्वारा जो है आप ओपन कर सकते हैं। तो पचहत्तर का आंसर क्या हो जाता है? तो एफ फाइव के द्वारा इसे जो है फाइल जो आपका रिफेक्स कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है सही पचहत्तर का। छिहत्तर की बात करें, छिहत्तर है कि स्प्रेडशीट के विशेषण के लिए निम्न में से कौन सा उपकरण नहीं है? तो mail merge, blight F analysis या लक्ष्य की तलाश या छटाई। तो कौन सा हो जाएगा छिहत्तर का आंसर? तो मेल मर्ज हो जाता है जो आपका स्प्रेडशीट के अंदर नहीं है। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है छिहत्तर का। सतहत्तर की बात करें, सतहत्तर क्वेश्चन है, यदि सैंपल वर्कशीट में एम एस एक्सेल में जो सूत्र है क्या क्लीनिंग बी वन और टेन लागू किया जाए तो उसका परिणाम क्या होगा? तो क्या परिणाम होगा इसका? तो इसका परिणाम होगा क्या पचास हो जाएगा। तो पचास इसका परिणाम प्राप्त हो जाता है तो क्लीनिंग का। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है सही सतहत्तर का। अठहत्तर की बात करें, अठहत्तर क्वेश्चन है कि खालिस्तान का अर्थ उन आवांछित आवांछित वाणिज्यिक ईमेल्स से है जिनकी इंटरनेट पर बाढ़ रह, मतलब इंटरनेट पर जो है बाढ़ रहती है। तो बाढ़ किस पर रहती है? इंटरनेट पर रहती है। तो वो ईमेल्स बतानी है जो अवांछित जो वाणिज्यिक होती हैं। तो कौन सी हो जाएगा? छिहत्तर का आंसर जल्दी बताएँगे। तो ये हो जाता स्पेम हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है अठहत्तर का सही। बात करते हैं उन्यासी क्वेश्चन। उन्यासी की निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो शेष तीनों से असंगत है। तो शेष तीनों से असंगत कौन सा हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका मेक्रे फरी जो हो जाता है, ये तीनों से अलग हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है सही उन्यासी का। बात करते हैं अस्सी क्वेश्चन की। अस्सी क्वेश्चन है कि सी एम ओ एस क्या बोला? सी ओ एम एस का पूर्ण रूप नाम क्या हो जाएगा? तो अस्सी का आंसर जल्दी बताएँगे क्या हो जाएगा। तो इसका हो जाता है पूरक धातु ऑक्साइड सेमीकंडक्टर जो है आपका फुल फॉर्म हो जाता है। तो इसका आंसर डी हो जाता है अस्सी का। अब बात करेंगे हम यहाँ पर आपका उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश के यहाँ से क्वेश्चन शुरू होते हैं, बीस क्वेश्चन आपका कंप्यूटर के आएँगे। पंद्रह क्वेश्चन हमने ये आपको करा दिए किसके अभी, तो कंप्यूटर के करा दिए। अब यहाँ पर बात करेंगे आपके यूपी जीके की। तो यहाँ पर यूपी जीके की पहले क्वेश्चन की बात करते हैं जो इक्यासी में क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय स्थित है। तो कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका रामपुर में स्थित हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए आंसर सही हो जाता है। और ये क्वेश्चन ज़्यादातर जो है एग्जाम में पूछा जाता है कि आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय और पुस्तक जो संग्रहालय है तो ये कहाँ पर हो जाता है? तो रामपुर में हो जाता है। तो इक्यासी का आंसर ए हो जाता है। बात करें बयासी क्वेश्चन, बयासी की वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता दर क्या रही? जो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में जो महिला साक्षरता दर है वो कितनी रही? तो बयासी का आंसर क्या हो जाता है? तो सत्तावन पॉइंट टू जीरो प्रतिशत रही आपकी महिला साक्षरता दर। तो ऑप्शन ए हो जाता है बयासी का आंसर सही। तिरासी की बात करें, किशोरी बालिका योजना वर्ष में दिनों में जो है दिनों के लिए जो है विद्यालयों में उपस्थित न होने पर लड़कियों को संतुलित आहार प्रदान करने की पेशकश करती है। तो कितने दिन के लिए पेशकश करेगी? तो क्या हो जाएगा? तो 300 डेज की होती है। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाता है तिरासी का सही। चौरासी की बात करें, चौरासी की आत्मनिर्भरता यूपी रोजगार अभियान कब शुरू किया गया था? तो आत्मनिर्भरता जो यूपी रोजगार अभियान है तो कब शुरू किया गया था? तो ये 26 जून 2020 को शुरू किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है सही चौरासी का। बात करते हैं पचासी क्वेश्चन की। पचासी है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ नगर है, एक तरफ स्थानीय निकाय हो जाते हैं। तो यहाँ पर बताना है कौन सा गलत हो जाता है। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो लखनऊ छावनी परिषद है, बिल्कुल सही। कानपुर कहाँ? नगर निगम हो जाता है। तो गाजियाबाद क्या हो जाता है? तो गाजियाबाद ये आपका क्या हो जाता है? ये नगर निगम है, नगर निगम नगर परिषद नहीं है। और काकोरी क्या हो जाता है? तो नगर पंचायत हो जाती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? सी आंसर सही हो जाएगा आपका पिचासी का आंसर। छियासी की बात करें, उत्तर प्रदेश में कितने विश्वविद्यालयों के नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर रखे गए हैं? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर कितने विश्वविद्यालयों के नाम रखे गए हैं? तो कितने के रखे गए हैं? तो ये रखे गए हैं आपके दो के रखे गए हैं। और वो दो कौन कौन से हो जाते हैं? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर एक तो हो जाता है आपका लखनऊ में, दूसरा हो जाता है तो विश्वविद्यालय केंद्र विश्वविद्यालय है ये आपका, तो लखनऊ में स्थित है, एक आगरा में हो जाता है आपका। तो ये दो विश्वविद्यालय हो जाते हैं जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर रखे गए हैं। सतासी की बात करें, सतासी उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड राज्य के निम्नलिखित जनजातियों में जो है किसमें युवा गृह प्रथा प्रचलित है? तो युवा गृह किसमें प्रचलित हो जाती है? तो ये हो जाती है आपकी किसमें? तो भोटिया जनजाति में जो है आपकी युवा गृह प्रचलित हो जाती है, जो उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड राज्य दोनों में जो है इसे मनाया जाता है। बात करते हैं अट्ठासी क्वेश्चन, यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित नहीं हो जाएगा वो बताना। तो अमीर खुसरो कहाँ से थे? एटा से थे, बिल्कुल सही हो जाता है। और मर्जी गालिब कहाँ से थे? आगरा, बिल्कुल सही। जोश कहाँ से थे? तो मलिहाबाद से स्थित थे। अब जिहर कहाँ से हो जाता है? तो कौन सा? तो आपका हो जाता है जिहर। तो जिहर कहाँ से स्थित हो जाएगा? तो ये आपका गोरखपुर से नहीं था। ऑप्शन नंबर डी ही आंसर यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो अठासी का डी सही है। अब आगे बात करते हैं नवासी क्वेश्चन की। नवासी है कि रामनगर जिसे बनारस में रामलीला का मंच कितने दिन होता है? तो रामलीला का जो मंच होता है वो कितने दिन तक रहता है? तो कितने दिन तक रहता है? वो इकतीस दिन तक रहता है आपका रामनगर बनारस में रामलीला का मंच। ऑप्शन सी हो जाता है सही नवासी का। नब्बे की बात करें, प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की दरगाह उत्तर प्रदेश के कहाँ पर अवस्थित है? तो कहाँ पर अवस्थित हो जाती है? तो ये नब्बे का आंसर क्या हो जाएगा? तो फतेहपुर सीकरी में ये अवस्थित हो जाती है। जो सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के जो फतेहपुर सीकरी है वहाँ पर स्थित हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नब्बे का आंसर। इक्यानवे की बात करें तो वर्तमान उत्तर प्रदेश में भारत के प्राचीनतम सोलह महाजनपदों में से कुल कितने महाजनपद उत्तर प्रदेश में अवस्थित हैं? तो कितने हो जाते हैं आपके? तो ये हो जाते हैं आठ जो महाजनपद हैं उत्तर प्रदेश में अवस्थित हैं। और आठ कौन-कौन से हैं? तो एक बार उनको हम रिपीट कर देते हैं। जैसे पहला हो जाता है आपका काशी, काशी महाजनपद हो जाता है जिसकी राजधानी वाराणसी हो जाती है। दूसरा है आपका वत्स जिसकी राजधानी कौशाम्बी हो जाती है। तीसरा आपका कौशल जिसकी राजधानी श्रावस्ती हो जाती है। चौथा है मल्ल जिसकी राजधानी कुशीनारा हो जाएगी। और पांचवा है चेदी जिसकी राजधानी शक्तिमती हो जाएगी। और आगे बात करें छठा छठा हो जाता है कुरु, जिसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ हो जाएगी। सातवां है सूरसेन, जिसकी राजधानी मथुरा हो जाएगी। और पांचाल पांचाल की राजधानी अहिछत्र हो जाएगी। तो ये आपके आठ हो जाते हैं महाजनपद जो उत्तर प्रदेश में अवस्थित है। कुल सोलह जो है आपके भारत में थे, जिनमें से उत्तर प्रदेश में आठ अवस्थित हैं। बात करते हैं बयानवे क्वेश्चन की। बयानवे क्वेश्चन है आपका कि यमुना एक्सप्रेसवे है, तो यमुना एक्सप्रेसवे कहाँ से कहाँ तक है? तो ये ग्रेटर नोएडा से आगरा तक हो जाती है यमुना एक्सप्रेसवे। ऑप्शन बी हो जाएगा बयानवे का सही। तिरानवे की बात करें, तिरानवे की उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाला प्रमुख खनिज कौन सा हो जाता है? तो उत्तर प्रदेश में पाया जाने वाला खनिज कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका लाइम स्टोन और डोलोमाइट। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है तिरानवे का सही आपका। चौरानवे क्वेश्चन की बात करें तो चौरानवे क्वेश्चन है आपको, यहाँ पर सूची दी हुई है। सूची किस तरह से फर्स्ट को सेकंड से सम्मिलित कीजिए। सूची के नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो सही उत्तर का चुनाव करना है तो क्या हो जाएगा? तो चुर्क कहाँ पर हो जाता है? तो आपका कहाँ पर हो जाएगा चुर्क? तो यहाँ पर पूछा गया कि सही कौन सा है, तो यहाँ पर अलीगढ़ सीमेंट के लिए प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन नंबर सी आंसर सही हो जाता है, चोर जो आपका चौरानवे का आंसर। जो चुर्क है, चुर्क सीमेंट के लिए आपका उत्पादित हो जाता है उद्योग के लिए। फिरोजाबाद महिलाओं की चूड़ियों के लिए हो जाता है। तो यहाँ पर मिलान करना है, सॉरी मैंने नीचे नहीं देखा, तो यहाँ पर बताना है। तो चुर्क किसके लिए हो जाएगा? सीमेंट के लिए। फिरोजाबाद तो आपके चूड़ियों के लिए हो जाएगा। किसके लिए? चूड़ियों के लिए। मेरठ खेल के सामान के लिए, अलीगढ़ ताले के लिए। तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा? पहले का तीसरा हो जाएगा। बी का क्या हो जाएगा? बी का हो जाएगा चौथा। और सी का क्या हो जाएगा आपका? अलीगढ़। अलीगढ़ किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तांबे के लिए पहला हो जाएगा। और डी का आंसर क्या हो जाएगा? तो दूसरा हो जाएगा खेल के सामान के लिए। चौंतीस बारह देख लेंगे कौन से में, तो चौंतीस बारह आपका सी ऑप्शन में है, आपका सी सही हो जाएगा यहाँ पर। पचानवे की बात करें, पचानवे की उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना अवस्थित है। तो कृत्रिम रबड़ जो रबड़ है उसका कारखाना कहाँ स्थित हो जाएगा? तो पचानवे का आंसर क्या हो जाता है? तो बरेली आंसर सही हो जाता है। तो बरेली में जो है कृत्रिम रबड़ का कारखाना अवस्थित है। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाता है सही यहाँ पर। छियानवे की बात करें, छियानवे क्वेश्चन आपका कि यहाँ से जो है निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर जो आपको गलत दिया हुआ है वो बताना है कौन सा है। तो वाराणसी संस्कृति का धार्मिक धर्म है, बिल्कुल सही। लखनऊ प्रदेश की राजधानी, बिल्कुल सही। मुरादाबाद पीतल के लिए प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही। झांसी ये आपका गलत हो जाता है, औद्योगिक केंद्र है झांसी, तो झांसी जो आपका एक ऐतिहासिक पर्यटन स्थल हो जाता है, तो औद्योगिक केंद्र नहीं है ये, तो ऑप्शन नंबर सी ही आंसर छियानवे का सही हो जाएगा। सत्तानवे की बात करें, उत्तर प्रदेश में पर्यटन विकास निगम की स्थापना हुई थी, तो उत्तर प्रदेश में जो पर्यटन विकास निगम है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाता है सत्तानवे का सही। अट्ठानवे की बात करें, निम्नलिखित में से कौन नहर उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्र में जो है सिंचाई करती है? तो कौन सी नहर है जो अधिकतम क्षेत्रफल में जो है सिंचाई करती है? तो कौन सी हो जाएगी आपकी? तो अट्ठानवे का आंसर क्या हो जाएगा? तो शारदा नहर हो जाएगी, जिसके द्वारा जो है उत्तर प्रदेश में अधिकतम सिंचाई की जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अट्ठानवे का सही है आपका। निन्यानवे क्वेश्चन की बात करें, निन्यानवे के निम्नलिखित में से किस फसल में फसल का उत्तर प्रदेश भारत में सर्व जो सर्वप्रमुख उत्पादक है वो कौन सा हो जाएगा? तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो उत्पादन है किस फसल का किया जाता है? तो निन्यानवे का आंसर जल्दी बताएंगे, तो गेहूं इसका आंसर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बात करें सौ क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में किस फसल चक्र का क्षेत्रफल अधिकतम है? तो किस फसल का जो क्षेत्रफल है सबसे अधिक है? तो धान और गेहूं की फसल का सबसे अधिक जो है फसल चक्र होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है सौ का आंसर यहाँ पर सही। तो यहाँ पर जो हमने कितने क्वेश्चन करा दिए आपको, तो यहाँ पर हमने आपको सौ क्वेश्चन करा दिए और सौ क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन जो है सही गए हैं और कितने आपके गलत गए हैं, ये कमेंट में ज़रूर बताएंगे आप कि आपका कितना स्कोर रहा। कि आप या तो आप एग्रीकल्चर में बताएं कितने सही गए हैं, कंप्यूटर में बताएं पंद्रह में से कितने सही गए हैं, यूपीजीके में बताएं कि आपके इनमें से कितने सही गए हैं बीस में से। तो अपना अपना स्कोर सब बताएंगे और फिर आप टोटल मिला के भी बता देंगे कितना बैठा है आपका। अगर ये वीडियो आपको बेनिफिट दे रही हो या आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करते रहें, जिससे आपके दोस्तों को भी हेल्प मिल सके। और हमने आपको पहले ही बता दिया कि हम जो आपके पंद्रह प्रैक्टिस सेट कराने वाले हैं, ये हमारा चौदहवां प्रैक्टिस सेट है। पंद्रह कंप्लीट हो जाने के बाद हम जो आपको क्या कराएंगे, तो महा मैराथन कराएंगे, महा मैराथन मैराथन कराएंगे। और ये महा मैराथन जो होगी तो इसमें जो हम आपको 800 क्वेश्चन के समथिंग एक वीडियो में कराएंगे और फिर पार्ट दो लेकर आएंगे हम, पार्ट दो में भी आपको 700 क्वेश्चन के समथिंग करा देंगे। तो इन दोनों वीडियो में हम आपको कितने कितने क्वेश्चन करा देंगे, तो 15 क्वेश्चन के समथिंग करा देंगे, जो टोटल आपका एग्रीकल्चर और कंप्यूटर होगा उसमें और आपका यूपी जी के होगी। तो उन्हें देखने के लिए जो है ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो फिर हम मिलेंगे इसी तरह से अपनी आने वाली नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।